ओके फ्रेंद्स आज हम पढ़ने वाले हैं रो मेजर और कॉलम मेजर अर्रेंजमेंट लास् अरिंडास में भी हमने रो मेजर और कॉलम मेजर के फॉर्मुलास देख लिये हैं बट हम उसको समταव ले तें कि नासे वहा лекका है तो सबसे पहले बात तो यह है कि हम जिस तरीके से हमारे आरे को on paper बनाते हैं वो ऐसा कुछ होता है बट memory में हम ऐसा save नहीं कर पारेंगे Memory में तो हमको Contagious Form में ही हमारे elements को save करना है क्योंकि array की प्रॉपर्टी है कि array जो है वो randomly elements को access करने की facility देता है तो अगर हमने उसको इस तरीके से save कर दिया तो memory में वो randomly access करना हमारे लिए possible नहीं रह जाएगा इसलिए हमको उसको Contagious memory में ही save करवाना पड़ेगा तो उसके लिए हमने दो तरीके पढ़े है रो मेजर arrangement और कॉलम मेजर arrangement तो सबसे पहले हम बात करते हैं रो मेजर arrangement की suppose मुझे 11 इस position के element को का address find out करना है ठीक है तो यह position जो है वो position कौन सी है 3rd row 2nd column तो a of 3rd row 2nd column वाले element का address पता करना है हमको तो इसलिए मैंने यहां पर लिख दे a of x and y x की value क्या पता चलगी हमको 3y की value क्या पता चलगी 2 3rd row 2nd column ठीक है अब i का मतलब होता है कि कितने number of rows हमने cross किये इस element तक पहुचने के लिए तो देखो first और second दो रो हमने cross कि तो i की value क्या जाएगी 2 ठीक है फिर n का मतलब है कि कितने element थे एक single row में तो कितने element एक single row में 4 तो n की value क्या जाएगी 4 तो total number of elements कितने cross करे rows में यहाँ पहुचने के लिए 4 into 2 8 ठीक है अब j पर आते हैं तो j यह बताता है कि desired element तक पहुचने के लिए कितने number of columns आपने cross करे तो कितने column cross करे 1 यह किसका formula पढ़ रहा है हम row measure arrangement का ठीक है कितने number of column cross करे 1 उसके बाद हम desired element पर पहुच जाएगे तो j की value क्या रग दी हमने 1 अब size of each element size of each element कितना given है आपके पास two bytes यह assumption है या फिर आपको given होगा या फिर आप element के type को देखती है पता कर पाएंगे कि क्या size होनी चाहिए ठीक है क्योंकि यह कैसा है array homogeneous collection of element है तो या तो सारे character होंगे या सारे integer होंगे या सारे float होंगे ठीक है तो उस basis पे हमने decide कर लिया कि size of each element कितना है two byte ठीक है और base address of array array क अतलब कहां से start हुआ वो store होना तो one वाला first element यहा है तो suppose यह 100 हो सकता है 0 हो सकता है 257 हो सकता है 396 हो सकता है कुछ भी हो सकता है base address तो हमने assumption किया है base address कितना 100 तो देखो i की value 2 हमने put कर दी n की value एक single row में कितने number of elements थे 4 हमने put कर दिये जे कितने number of columns को cross किया तो one size of each element 2 bytes और base address 100 इन सब को calculate किया तो कितना है यह 118 अब base address 100 का मतलब है कि first वाला element 100 लो address पे है तो और एक single element को store करने के लिए कितने bytes required है 2 bytes तो 100 and 101 यह दोनों address किसके लिए occupancy रख रहे है element 1 के लिए 102 and 103 2 के लिए 104 and 105 3 के लिए 105 sorry 106 and 7 4 108 and 9 10 and 11 12 and 13 14 and 15 16 and 17 18 and 19 तो देखो इसने बता दिया कि array का third row का second element 118 address पे और हमारे according भी वह वहीं आ रहा है अगर हमने row major arrangement को 1D array में convert कर लिया है तो ठीक है तो यह हमारा क्या था row major arrangement का formula यह formula पड़े या इसके just पहले वाला जो lecture है उस formula को पढ़ेंगे आप दोनों में कोई difference नहीं है वहाँ पे lower bound वाली terms denote की गई है यहाँ पे हमने खुद ने बता दिया है बना लिया है वह formula की action में वह formula काम कैसे कर ला है clear अब same as it is हम बात करते हैं column major order की अगर इस matrix को हुणने किसमें डाल दिया है column major arrangement में रख दिया है तो तो अगर column major arrangement में रख दिया तो 1510 2611 1510 2611 3713 3713 4814 4814 ठीक अब इस formula में भी हमको suppose यह same element का ही address बता करना है तो यह कौन सा है third row second column तो X or Y की value तो 3 और 2 हो ही गई अब जहां जहां पिछले formula में row था वहां वहां column हो जाएगा और जहां जहां column था वहां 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 row हो जाएगा तो I क्या था कितनी number of rows हमने cross करें अब यहां पर I क्या हो जाएगा कितनी number of columns हमने cross करें तो एक column को cross करने के बाद मैं desired element पर पहुँच सकती हूँ ठीक है तो I की value कितनी होगी 1 and एक single column में कितने number of elements है तो एक single column में कितने number of elements है 3 तो N की value कि होगी 3 J कितने number of rows को cross करने के बाद आप यहां पहुच पा रहे हो तो 2 row को cross करने के बाद पहुच पा रहे हो तो J की value होगी 2 एक element की size 2 byte, base address 100 यह सब assumptions है ठीक है यह सारी वाले समने put कर दी है और हमारे पास अब की बार address आया column major arrangement में 110, same element का अब देखने थे, base address 100 है तो 100 and 101, 1 के लिए dedicated है 102 and 103, 5 के लिए dedicated है, 104 and 5, 10 के लिए dedicated है 106 and 7, 2 के लिए dedicated है, 108 and 9, 6 के लिए dedicated है, 110 and 11, 11 के लिए dedicated है ठीक है तो 110 वाले address पे जो starting address होता है ना, किसी भी block का वही हमको यहां पर पता चलता है तो 11 का starting address हमको क्या पता चलता है, 110, अगले वाले element का आप find out कर दीजी और दोनों का minus कर दीजी आपको पता चलता है एक single block जो है, वो कितने bytes contain करके रख रहा है ठीक, तो row major और column major के दोनों के formulas हमने previous lecture में देख लिए बट ये भी एक तरीका है, easily find out करने का अगर आपको lower bound, upper bound ये सब clear नहीं हो रहा है, या फिर question में given नहीं है अगर values question में directly given है, तो जो हमने previous lecture में formulas पढ़े हैं, वो बिलकुम correct है और उससे आप easily find out कर पाएंगे बट अगर आपको action में समझना है कि हो क्या रहा है उन formula में, वो formula action में बनके ये ही आएगा बट वो हो क्या रहा है formula में, तो वो पढ़ने के लिए हमने ये lecture पढ़ा है, ओके तो ओके, थांक्यू, अगर आपको मैंने lecture अच्छा लगा है, तो like बटन पे क्लिक कीजिए और मैंने चानल के subscribe करके और updates लेते रहे, थांक्यू